नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
हेलो क्लास, चलिए अब हमने इतनी प्रायिकता पढ़ ली तो चलिए उदाहरण भी देख लेते हैं। तो यह उदाहरण हमसे कह रहा है, एक थैले में नौ गेंदे हैं, जिसमें चार लाल रंग की, दो पीले रंग की तथा तीन नीले रंग की हैं। यदि थैले में से एक गेंद यादृच्छिक निकाली जाती है तो हमें प्रायिकता पूछ रहा है पहले किसकी? गेंद लाल रंग की है, दूसरी गेंद लाल रंग की नहीं है, फिर पूछ रहा है गेंद नीले रंग की है, फिर पूछ रहा है पीले रंग की है, या पूछ रहा है पांचवी प्रायिकता गेंद लाल या पीले रंग की है। तो हमें इन पांचों की प्रायिकता ज्ञात करनी है। तो चलिए कर लेते हैं ज्ञात। अब देखिए, आपके पास थैले में कितनी गेंदें हैं? नौ गेंदें हैं। तो यानी कि सबसे पहले तो हमें जो यादृच्छिक परीक्षण है, प्रतिदर समष्टि ज्ञात करना होगा, है ना। तो आपके पास थैले में नौ गेंदें हैं और एक बार में एक निकाली जा रही है, तो यानी कि आपके पास एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, यह इसमें नौ अवयव होंगे, है ना। कितने अवयव होंगे? नौ अवयव होंगे, है ना। या यूँ बोले एन ऑफ़ एस कितना होगा? नौ होगा। अब यहाँ पर हम ओमेगा वन ओमेगा एन भी लिख सकते हैं। चूँकि यहाँ रंग अलग अलग दे दिए गए हैं तो आप R one R two R three से लाल रंग की गेंदें कुछ भी दर्शा सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर डॉट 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 बना दिए हैं, क्योंकि यादृच्छिक परीक्षण में अगर आपसे पूछा जाए यादृच्छिक यानी कि उसका प्रतिदर समष्टि लिखिए, तब तो आपको अच्छे से लिखना होगा, वरना ऐसे भी आप लिख सकते हैं। हमारा मेन उद्देश्य है कि हम प्रतिदर समष्टि में जितने अवयव हैं उनकी संख्या ज्ञात कर पा रहे हैं। उनकी संख्या कितनी है? नौ है, क्योंकि जब आप एक बार में एक गेंद निकाल रहे हैं तो नौ तरीकों से आ सकती है बाहर, है ना। हो सकता है पहले लाल वाली आ जाए। अब लाल चार हैं तो हो सकता है इनमें से कोई सी पहले की चार जो हैं वो एक ये वाली लाल, दूसरी वाली लाल, तीसरी वाली, चौथी वाली लाल, है ना। इसी प्रकार दो पीली और तीन नीली, है ना। तो आपके पास प्रतिशत समष्टि में अवयवों की संख्या नौ आ गई। अब चलिए इनके संगत जो चीज हमें प्रायिकता पूछ रहा है इनके संगत हम घटना बना लेते हैं। तो हमने जो हमें लगा कि शायद मेन तीन ये घटनाएँ हैं, निकाली गई गेंद लाल रंग की है, बी घटना में हमने बोल दिया निकाली गई गेंद पीले रंग की है, और सी घटना में हमने बोल दिया निकाली गई गेंद नीले रंग की है। क्योंकि सारी की सारी जो प्रायिकता पूछ रहा है अब हम इन्हीं से निकाल सकते हैं। कैसे? देखिए गेंद लाल रंग की नहीं है, यानी कि जो घटना ए है, अगर घटना ए नहीं क्या होगी, वही होगी ना गेंद लाल रंग के ना होने की। इसी प्रकार पूछ रहा है कि गेंद लाल या पीले रंग की हो, यानी कि घटना ए या बी, है ना, यानी कि घटना ए और पीले रंग क्या है बी, यानी कि घटना ए या बी। तो चलिए अब निकाल लेते हैं। पहला हमसे पूछ रहा है गेंद लाल रंग की है, यानी कि घटना ए की प्रायिकता, है ना। तो हम घटना ए की प्रायिकता कैसे निकालेंगे, यानी कि हमें पी ऑफ ए ज्ञात करना है, है ना। तो चलिए यहाँ नंबर एक लिख देते हैं जिससे याद रहे हम क्या निकाल रहे हैं। तो पी ऑफ ए, अब निकाली गई गेंद लाल रंग की है। अब आप देखिए कि लाल रंग की गेंदे गेंदें कितनी हैं। तो हमें लाल रंग की, अब यहाँ ऐसे लिख लेते हैं आर चार हैं, ब्लू दे, देख लेते हैं यानी कि नीली कितनी है, तीन है, और येलो से बाई से लिख देते हैं जो कि दो हैं। तो देखिए लाल रंग की गेंदें कितनी हैं, चार हैं, यानी कि घटना ए में अगर हम लाल रंग की गेंदें निकाल रहे हैं तो इसके जो समुच्चय बनेगा उसमें कितने अवयव उपस्थित होंगे बताइए। उसमें अगर एन ऑफ ए देखें तो कितने अवयव उपस्थित होंगे, चार ही होंगे ना, क्योंकि चार ही गेंदें निकलेंगी, है ना। क्योंकि यहाँ से अगर हम यह चार अगर लाल हुई तो इसका उपसमुच्चय होगा और यह चारों की चारों घटना ए में लाल गेंदें आ जाएँगी, है ना। इसी प्रकार अगर हम घटना बी के संगत देखें कि कितने अवयवों की संख्या होगी उसके समुच्चय में, तो कितनी है पीली गेंदें, दो हैं, तो वह दो हो गई। इसी प्रकार एन सी देखें, यानी कि सी में अवयवों की संख्या कितनी आ जाएगी, तीन आ जाएगी, क्योंकि नीले गेंदों की संख्या कितनी है, तीन है। तो अगर हम एक ही प्रायिकता ज्ञात कर रहे हैं, अगर एक ही प्रायिकता ज्ञात कर रहे हैं तो कैसे करें कि जितनी प्रायिकता यानी कि घटना ए में उस समुच्चयों में उपस्थित अवयवों की संख्या है बटे में जितने प्रतिदर्श समष्टि में अवयवों की संख्या है, बस हो गया ना, चार बटे नौ किसकी प्रायिकता हो गई? गेंद के लाल रंग के होने की प्रायिकता हो गई। तो यह नंबर एक हो गया। अब नंबर दो की तरफ बढ़ते हैं। नंबर दो क्या कह रहा है? गेंद लाल रंग की नहीं है, यानी कि घटना ए नहीं की बात हो रही है, है ना। घटना ए क्या थी? निकाली गई गेंद लाल रंग की है, तो घटना ए नहीं क्या होगी? निकाली गई गेंद लाल रंग की नहीं है, यानी कि हमें ए नहीं की प्रायिकता ज्ञात करनी है, और वह क्या होती है? वन माइनस ए की प्रायिकता, और ए की प्रायिकता क्या है? चार बटे नौ, यानी कि कितनी आ गई? पांच बटे नौ। यानी कि नंबर दो का आंसर, यानी कि गेंद लाल रंग के ना होने की प्रायिकता कितनी आ गई? पांच बटे नौ आ गई। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नंबर तीन की बात कर लेते हैं, जो कि हमसे पूछ रहा है गेंद नीले रंग की है। अब देखिए नीले रंग की घटना हमने कहां दिखाई है? सी में दिखाई है। तो सी घटना घटित होने की प्रायिकता निकालनी है, यानी कि अगर हम बात करें पी ऑफ सी लिख देते हैं इसको, है ना। तो कैसे करें? देखिए मतलब वही सी में उपस्थित अवयवों की संख्या बटे कुल अवयवों की संख्या, यानी कि एस में उपस्थित अवयवों की संख्या, यानी कि तीन बटे नौ, है ना, यानी कि एक बटे तीन। तो एक बटे तीन किसकी प्रायिकता आ गई? नीले रंग के गेंद निकलने की प्रायिकता एक बटे तीन आ गई। अब नंबर चार की बात कर लेते हैं। नंबर चार में हमसे क्या पूछ रहा है कि गेंद पीले रंग की है। अब गेंद पीले रंग की होने की प्रायिकता कैसे निकालेंगे, है ना। अब पीले रंग की गेंद हमने घटना बी से दर्शाई है, यानी कि पी ऑफ बी निकाल लेते हैं। तो पी ऑफ बी भी वैसे निकालेंगे कि एन ऑफ बी बटे एन ऑफ एस, जो कि कितना है? नौ है, यानी कि दो बटे नौ। और ये दो बटे नौ किसकी प्रायिकता आ गई? गेंद के पीले रंग की होने की प्रायिकता आ गई। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर पांच में हमसे पूछ रहा है गेंद लाल या पीले रंग की हो। अब याद कीजिए हमने लाल या पीले रंग, यानी कि घटना ए या बी को याद कीजिए आप, यानी कि घटना ए या घटना बी, यानी कि निकाली गई गेंद लाल रंग की हो या निकाली गई गेंद पीले रंग की हो, यानी कि ए यूनियन बी, है ना। अब ए यूनियन बी क्या हो जाएगा? लाल रंग या पीले रंग की गेंदें। अब इसकी प्रायिकता ज्ञात करनी है, है ना। तो इसकी प्रायिकता कैसे ज्ञात करते हैं? पी ए यूनियन बी की प्रायिकता कैसे? P of A plus P of B minus P of A intersection B, है ना, ऐसे ही करते हैं। तो पी ऑफ ए आपके पास कितना है? चार बटे नौ है, प्लस पी ऑफ बी हमने क्या निकाला है? देखिए दो बटे नौ निकाला है, minus P of A intersection B. अब ए इंटरसेक्शन बी क्या होगा? देखिए घटना ए में है लाल रंग की गेंदें, घटना बी में है पीले रंग की गेंदें, यानी कि दोनों की दोनों घटना परस्पर अपवर्जी हैं, है ना? क्या ये निशेष हैं? जी नहीं, निशेष नहीं है, क्योंकि नीले रंग की गेंदें भी तो बची। यानी कि यह ए और बी दोनों की दोनों घटनाएँ परस्पर अपवर्जी घटनाएँ हैं। इसका मतलब ए इंटरसेक्शन बी क्या होगा? फाई होगा, यानी कि P of A intersection B क्या हो जाएगा? ज़ीरो हो जाएगा। तो यहाँ से हमें आंसर मिल जाएगा चार बटे चार प्लस दो बटे नौ, यानी कि छह बटे नौ। तो छह बटे नौ हमें किसकी प्रायिकता मिल गई? ए या बी की, या यूँ कहें कि लाल रंग या पीले रंग की गेंद होने की प्रायिकता मिल गई। इसी प्रकार हम और सारी भी प्रायिकता निकाल सकते हैं। यदि या हमसे यहाँ पूछ लिया जाता कि लाल रंग की गेंद किंतु पीली रंग की नहीं, उसकी प्रायिकता ज्ञात कीजिए, तब भी हम बता देते कैसे आएगी। अगर हमसे पूछा जाता लाल रंग और पीले रंग की गेंदें, तब भी हम बता देते कैसे आएगी। तो इसी को आप यूज़ करके बता सकते हैं कि किस किस चीज़ों की प्रायिकता कितनी आएगी। मेन चीज़ यह है कि आपको यह घटना डिफाइन करना है कि घटना क्या क्या बना ली जाए।